हेलो दोस्तों, Vimla veg Kitchen में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ लौकी से बिल्कुल नए तरीका की नाश्ते की रेसिपी। तो चलो शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले एक लौकी लेना है, उसके बाद में लौकी के छिलके निकाल के तैयार कर लेंगे। ज़्यादा छिलके नहीं निकालेंगे, बस हल्के हल्के छिलके निकालेंगे। तो इस तरह का नाश्ता शायद आपने कभी बनाया नहीं होगा, ना ही कभी खाया होगा। बहुत ही healthy नाश्ता है, झटपट बन जाता है और Testy भी बहुत बनता है। उसके बाद में लौकी को कट करके और जो लौकी के अंदर गोदा होता है उसको निकाल के तैयार कर ले, यानी फोम लौकी का, इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। और अब एक यहाँ पे ग्रेटर लिया है, ग्रेटर की मदद से लौकी को ग्रेट करके तैयार कर लेंगे। जो मोटे होल्स हैं ग्रेटर के, उसकी मदद से इसको ग्रेट करेंगे ताकि अच्छे से एकदम खुले खुले लच्छे आ सके। ये देखिए कुछ इस प्रकार आपको ग्रेट करके तैयार कर ले। बहुत ही खिले खिले और एकदम लच्छे इसके तैयार हो गए। सभी लौकी यहाँ पे हमने ग्रेट करके तैयार कर ली और अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पे एक बाउल में निकाल लिया, ऊपर से डाल दिया एक चम्मच मोटी कुटी हुई रेड मिर्ची पाउडर, छोटी चम्मच मसाले की एक डाल दी धनिया पाउडर की, स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं, आधा चम्मच जीरा साबुत उसको डाल दिया, दो पिंच की जितनी हींग डालेंगे। हींग से नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है, बहुत ही Testy होता है। आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर आपके पास नहीं भी मिले तो आप क्या करें, इसकी जगह नींबू का जूस डाल सकते हो एक चम्मच भर के। ग्रीन मिर्ची बारीक चौकी उसको डाल दिया, लहसुन था बारीक बारीक चौक करके उसको डाल दे। ये नाश्ता बिना प्याज के बना रहे हैं और जिसको भी प्याज खाना पसंद नहीं है तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। ग्रीन धनिया की पत्तियाँ थी उसको डाल दे। दो चम्मच चावल का आटा है इसको डाल देंगे। चावल का आटा से नाश्ते के बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। दो चम्मच यहाँ पे लेंगे चने का बेसन। चने के बेसन की जगह आप गेहूं का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा सा मिक्स कर ले और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डालेंगे हल्दी, यानी कलर के लिए मिक्स कर लेंगे। तो पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बस ये जो लौकी का पानी होता है, लौकी में पानी है, उसी से साथ में इसको अच्छी तरह मिक्स कर ले। यानी आपको अगर थोड़ा सा ज़रूरत पड़े तो दो चम्मच का जितना यहाँ पर पानी ले सकते हो। दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दे। दस मिनट के बाद यहाँ पर हमने पैन रख दिया गैस पे। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा घी और पैन को थोड़ा चिकना कर लेंगे।
आप इसकी जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जो भी आप घी या तेल खाना पसंद करें वही यहाँ पर डाल के पैन को थोड़ा सा चिकना कर ले। ऊपर से थोड़ा सा नाश्ते का जो बैटर हमने बना के तैयार किया था उसको डाल दें, फैला देंगे। आप यहाँ पे कोई भी चम्मच की सहायता ले सकते हो। हमने थोड़ा हाथ से भी इसको फैला दिया क्योंकि अभी पैन ज़्यादा गर्म नहीं था। और थोड़ा सा छोटी जो चम्मच है उससे थोड़ा सेट कर देंगे। ये देखिए इसी प्रकार। तो एक तरफ से ये सिक चुका है, पलट लेंगे इसको। ये देखिए कुछ इस प्रकार बहुत ही आसानी से पलट लिया है। तो उलट पुलटते हुए नाश्ते को एकदम यहाँ पे इसकी सिकाई कर ली, सिक चुका है तो प्लेट में निकाल लेंगे। दूसरा नाश्ता भी इसी तरह बना के तैयार कर ले, झटपट बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा healthy, बहुत ही ज़्यादा Testy बना है। तो फिर से हमने थोड़ा सा घी डाल दिया है, बैटर को डाल देंगे और फिर से उसी प्रकार हमने जो पहले बनाया था उसी तरह इसको फैला देंगे। इस नाश्ते को आप यहाँ पे बच्चों को लंच में रख सकते हो, आप नाश्ते में दे सकते हो। जब भी आपको झटपट नाश्ता बनाना है तो इस नाश्ते की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। सभी नाश्ता बना लिया है और यहाँ पर हमने टमाटर केचप के साथ और एक सब्जी के साथ इसको सर्व किया है। आप कोई भी यहाँ पे धनिया की चटनी, जो भी आप टमाटर की चटनी जिसके भी साथ खाना पसंद करें उसी से ये नाश्ता बना के खा सकते हो। बहुत ही मुलायम, बहुत ही Testy बने हैं। ऐसे ही मिलेंगे।